चाहत फते और बसंत मुकाबला गाड़ी असगराबाद गाओं की बड़ी सडक पर फराटे मारती जा रही थी और उसमें बैटे साहब अपनी ही धुन में गुन गुना रहे थे इतने में गाड़ी जटके मारती हुई रुकी अरे यार अब इसको क्या हुआ दूसरी तरफ पास ही मौजूद गेराज पे काम करते शीदे की नजर जैसे ही गाड़ी पर पड़ी वो छोटू से ओए छोटू तू ज़रा काम संबाल मैं ये बकरा घेर कर लाया इदर चाहत साब परिशानी में माशालला पता नहीं मैं जब भी ये गाना गाता हूँ इसको पता नहीं क्या हो जाता है माशालला मेरा गाना इतना हिट है फेमस है माशालला इतनी देर में शीदा बोला जनाब घबराने की कोई बात नहीं गाड़ी एकदम सही जगा पे खराब हुई है हैं? क्या मतलब है आपका? माई सेल्फ शीदा मेकैनिक 24 आवर सर्विस लेकर आपकी खिदमत में खाजर है इसका तो बस टायर पंचर हुआ है मसला ही कोई नहीं अभी ठीक कर देता हूँ जनाब ये कहकर छोटे को उची अवाज में बोला छोटू! साहब को कुरसी पे बिठा और असलम की दुकान से एक तिजाब की बोतल पकड़ ला मेरा मतलब है कोल ड्रिंक लेके आ चाहत साहब पास बैठे चाचा से असलम अलेकूम! लाहौला वला कुवत! बला ये क्या तरीका है सलाम कहने का? आपने पहचाना नहीं! माशालला! क्रोडों दिलों की जान! मैं हूँ चाहत फत्य अलिखान! ओहो! मैं भी सोच रहा था आपको कहीं देखा है आप तो अपने चाहत भाई हैं! क्या गाते हैं आप? वह वह! मैं तो बचपन से ही आपका बहुत बड़ा फैन हूँ! चाहत साप परिशानी में कुछ न बोले और चुप चाप रहने में ही अपनी आफियत जानकर बैठ गये! सत्या नास! जनाब आपकी गाड़ी तो लोटा हो गई! मेरा मतलब है इसका इंजन जल गया जनाब! क्या कहा? इंजन जल गया? ऐसे कैसे जल गया? पंचर तो टायर हुआ था! कहीं तुम मुझे चूना तो नहीं लगा रहे? अरे चाहत भाई! आप से तो हर कोई जलता है! अब ये इंजन तो मामूली सी चीज है! इतने में लाउड स्पीकर पे एलान होने लगा! हजडार! जिसका था सब कोबे सबरी से इंतदार! आ गया है वो शाकार! अब नहीं बनानी पड़ेगी आपको कतार! बस दस हजार जीतने के लिए हो जाओ तयार! तो जल्दी जल्दी आ जाओ पसंत मुकाबले में यार! ये एलान सुनते ही शीदा! ओए चोटू! दुकान बन कर! इस बार ये इनाम मैं हाथ से नहीं जाने दूँगा! अरे अरे! मगर मेरी गाड़ी! अरे साहाब छोड़ें इस गाड़ी को! उदर आएं आपके हजारों फैन आपका इंतजार कर रहे हैं! ओ ओ बाई! ओ बाई! मुझे फंक्शन पे जाना है! चाहत साब चीखते रहे मगर शीदे ने उनकी एक न सुनी! और वो उसके पीछे पीछे बागते एक मैदान में पहुँचे! देखा तो वहाँ पूरा गाउं जमा था! और शीदा रश में कहीं नजर नहीं आ रहा था! ठक हार कर एक चार जंगों से सजा हुआ था! चाहत साब ये मन्जर देखकर बहुत खुश हो रहे थे! मुकाबला खतम हुआ तो सरदार का नौकर! अब इनाम देने के लिए मैं ऐसे इनसान को बलाने जा रहा हूं! के महटाज नहीं हैं! ये सुनते ही चाहत साब फॉरन स्टेज पर आ गए! स्लाम अलेकूं! करोडों दिलों की जान! मैं हूँ चाहत पत्य अलीखान! All the way from London! मैं तो सरदार को बलाने वाला था! नहीं पेचाना! अभी अपना गाना सुनाता हूं! अभी आदा जाएगा! मशाल्ला! लोटा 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 बम बम लोटा लोटा कोई निका लोटा कोई बड़ा लोटा कोई निला लोटा पीला लोटा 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 ये गाना सुनते ही जैसे कहराम मचिया पूरे मैदान में लोग अपने कानों पे हाथ रखे इदर उदर भागने लेके लेकिन चाहत स अपनी दुन में ना जाने कब तक घाते चले गए बएंड कोरी वाला लोटा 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 लुटा लोटा लीक मत पप क्रोण काहानी टीवी देख्छा OUT को क्यों कारें यार वह यूटुब पे क्या सर्च करना पाता तु मैं क्या करना पोप क्रोन कहानी टीवी ये लख ले चैनल हो गया इतनी प्यारी है यार ये तो पतंगी पतंगा इदर बहुत मतारा देखे रुको जरा सबर करो मुझे भी तो बोलने का मौका दो सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे चैनल पे आए अब आ ही गए हो तो फटा फट सबस्क्राइब भी कर दो मेरे यार ताके हम इसी तरह आपको इंटर्टेन करते रहें बस इतनी सी बात थी तो चलो फिर आज की स्टोरी देखते है काई चूर कितने दिन हो गए किसी की जेब पे हाथ साफ किये हुए अब तो जैसे नशा सा तूटने लगा है पिछली बारी की मार बूल गए उस्ताजी कैसे बूल सकता हूँ चोटे उस मुच्छड में मार मार कर हशर कर दिया था मेरी तश्रीफ का अब भी सोचता हूँ तो रोना निकल जाता है कसम से पर जो मज़ा चोड़ी में है वो किसी और काम में कहाँ रात हुई तो दोनों घर से बैल गारी लिए ये सोचकर निकले के आज तो कुछ न कुछ चुरा कर ही वापस आएंगे वही गली की नुकर पे थानेदार बैठा चाए पीने में मसरूफ था वही वाँ चाए तो तुमारी ला जवाब है बहुत शुक्रिया साहब और भी मज़े की लगती अगर इसके पैसे भी दे देते अरे कर दी ना गेरों वाली बात अरे हम तुम अलग थोड़ी है इसका ड्राइविंग लाइसेंस चेक करवाओ साहब बैल का ड्राइविंग लाइसेंस ओए ढकन तुमारा ड्राइविंग लाइसेंस वो तो नहीं है साहब जी लाइसेंस नहीं है तो चालान कटेगा निकाल हजार का नोट पाप जी हजार तो बहुत ज्यादा है ज्यादा है तो लगवाओं थाने का चक्कर साब मेरे पास तो सिर्फ एक सो रपे का नोट है चल सो ही दे दे भागते चोर की लंगोटी ही सही कुछ तो आया हाथ में जेती ने जान छुडाने के लिए सो का नोट दिया और बैल गाड़ी को लिए वहाँ से चलता बना ये तो वही हो गया उस्ताजी खाया पिया कुछ नहीं गलास तोड़ा बाड़ा ने उस्से से मेरा सर फटा जा रहा है दिल तो कर रहा था ठानेदार पे बैल गाड़ी चड़ा देता इतने में चलते चलते उनकी नजर काइट शॉप पे पड़ी देखा तो काइट शॉप खुली हुई थी मगर अंदर कोई भी नहीं उस्ताजी ये तो उसी थानेदार के भाई की काइट शॉप है रे शानी सारे हिसाब चुकता करने का टाइम आ गया है ये कहते ही उन्होंने दुकान की सारी काइट्स और दोर को बैल गाड़ी पे लादा और रातों रात जंगल की तरफ काइट्स को चुपाने के लिए निकल पड़े थोड़ी ही देर में शॉप आउनर आया तो खाली दुकान को देखते ही जैसे उसका सर ही घूम गया इदर उदर देख जब कोई नजर ना आया तो रोता पेटा अपने भाई थानेदार के पास जा पहुँचा लुट गए भाई कोई हमारी पूरी दुकान ही लुट कर ले गया अरे किस की इतनी हिकमत जो हमारी दुकान में चोरी करे ये कहकर जीप में बैठा और सिपाईयों को साथ लेकर दुकान पे जा पहुचा दुकान को खाली देख गुस्से से लाल पीला होकर पूरे गाउं में ऐलान करवाने लगा जिस किसी डे भी सबजी की दुकान में चोरी की है आज रात का टाइन देते है शराफत से खुद ही दुकान में वापस रख दे वरना पूरे डाउं की खैब नहीं दूसरी तरफ जेदी और शानी ने साहरा लूटा हुआ माल जंगल में एक पुराने से घर में छुपाया और घर आकर अराम से सो गए सुबा होते ही थानेदार सिपाईयों को लेकर पूरे गाउं में जगा जगा च्छापे मारने लगा मगर उसके हाथ कुछ ना आया कुछ ही दिन में जब थानेदार थक हार कर बैठ गया तो जेती और शानी फिर से बैल गाड़ी को लेकर जंगल की तरफ निकल पड़े अरे शानी अब हम बहुत अमीर हो जाएंगे फिर हमें कभी चोरी नहीं करनी पड़ेगी उस्ताजी मुझे तो जार लग रहा है हमें थोड़ा और इंतजार काड लेना चाहिए एशाना हो के थाने दाड़ में पकड़ ले बातें करते दोनों जंगल में उसी पुराने घर पहुँचे जहां काइट्स को छुपाया था कुछ ही देर में उन्होंने सारी काइट्स को बैल गाड़ी पे लोड किया और साथ वाले गाउं की तरफ जाने लगे अभी वो बैल गाड़ी को लिए फाटक पे पहुचे ही थे के रास्ते में बैल गाड़ी के सामने एक सांप आ गया सांप को देखते हैं अरे क्या हो गया है इसे अरे रुक जा अरे उस्ताजी रोके इसे ये तो पागल हो गया है अरे छोटे कैसे रोकूं इसे ये नहीं रुक रहा है इधर उधर भागते हुए सीधा गाउं में लगे थाने दार के नाके पे जा पहुचा थाने दार ने जेदी और शानी को इतनी सारी काइट्स के साथ देखा तो फॉरन पकड़ लिया और मार मार कर बंदर बना दिया देखा बंदर मार कर दोटे नहीं है